आज हम आपको बताएंगे कि आखिर कौन है भारतीय जनता पार्टी के भाईजान, जालीदार टोपी और मुसलमानों के बीच में वोट मांगते हुए बीजेपी प्रत्याशी की पूरी कहानी। साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि कैसे चुनाव की तारीखें टली तो अखिलेश यादव हमलावर हो गए। और जानिए AC वाले पानी को चरणामृत समझकर पीने वाले लोगों की पूरी सच्चाई। नमस्कार, मैं हूं रजत सिंह और आप देख रहे हैं Aaj Ka UP. सबसे पहले बात कर लेते हैं रामवीर सिंह ठाकुर की। उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल है। इस वीडियो में वो मुसलमानों के बीच नजर आ रहे हैं। जालीदार टोपी जो कि एक धर्म विशेष से जोड़कर देखा जाता है, उसको पहने हुए और उनके बीच में वोट मांगते नजर आ रहे हैं। और इसके बाद उनको एक संज्ञा दी जा रही है। संज्ञा है बीजेपी का भाईजान। दरअसल भारतीय जनता पार्टी जिस पिच पर राजनीति करती है उसमें ये तस्वीर थोड़ी सी दुर्लभ लगती है, क्योंकि एक तरफ जब वो रामवीर सिंह ठाकुर कुंदरकी के उपचुनाव में अपनी पार्टी के लिए, अपने लिए मुसलमानों के बीच में वोट मांग रहे हैं और इस तरीके का अटायर में दिख रहे हैं, तो दूसरी तरफ आपको झारखंड में भारतीय जनता पार्टी के आसाम से मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा के वो बयान भी नजर आएंगे कि अंसारी लूटने आ रहा है। इस तस्वीर की चर्चा खूब हो रही कि आखिर ऐसा क्यों है और क्यों रामवीर सिंह ठाकुर थोड़ा सा बीजेपी की लाइन से हटते हुए इस तरीके के अटायर में वोट मांगते नजर आ रहे हैं। तो दरअसल इस सीट की कहानी ही कुछ ऐसी है। इस सीट पर बीते 31 साल से भारतीय जनता पार्टी चुनाव नहीं जीती है और बीजेपी के लिए बड़ी मुश्किल सीट है क्योंकि ये Muslim बाहुल्य सीट है। यहाँ पर 60% मुसलमान है, 40% हिंदू हैं। लेकिन रामवीर सिंह ठाकुर जो है वो यहाँ पॉलिटिक्स करते हैं उन मुसलमानों की जो पिछड़े हुए हैं, जिनको एक तरीके से सामाजिक रूप से और आर्थिक रूप से अभी भी पिछड़ापन पकड़े हुए हैं। रामवीर सिंह ठाकुर खुद ये दावा करते हैं कि उन्होंने बहुत सारे लोगों से फर्जी केस हटवाए हैं। ऐसे में हिंदू मतदाताओं के इतर मुसलमान वोटों में भी उनकी अच्छी खासी पकड़ है। और अगर आप देखेंगे तो 3 बार से लगातार चुनाव हार रहे रामवीर सिंह ठाकुर के का वोट परसेंट बढ़ता रहा है, क्योंकि कहा जाता है कि उनको मुसलमानों का वोट भी मिलता है, ऐसा उनको भी लगता है। अब सवाल यह है कि आखिर रामवीर सिंह ठाकुर हैं कौन? रामवीर सिंह ठाकुर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं कुंदरकी उपचुनाव में। इससे पहले वो 3 बार और चुनाव लड़े हैं, 3 बार वो हार चुके हैं। हालांकि हर बार उनका मत प्रतिशत बढ़ता चला गया है। मुसलमानों में उनकी ठीक ठाक पैठ है। भारतीय जनता पार्टी इस सीट पर उनको इसलिए उतार रही क्योंकि यहाँ उसे किसी भी हाल में ध्रुवीकरण नहीं होने देना होगा। अगर मुसलमान हिंदू दो वोट बच जाते हैं, जो अक्सर बीजेपी के लिए फायदेमंद होता है जहां पर हिंदू वोट इकट्ठा होते हैं, लेकिन यहां अगर ऐसी गोलबंदी होती है तो भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हो सकता है, क्योंकि यहां पर समाजवादी पार्टी या विपक्ष में खड़ी पार्टी को Muslim वोट मिलने से उसको फायदा हो सकता है। तो रामवीर सिंह ठाकुर यहां पर उपयुक्त नजर आते हैं BJP के लिए। अब तस्वीर की बात करें तो तस्वीर है भारतीय जनता पार्टी के अल्पसंख्यक मोर्चे के कार्यक्रम का। बासित अली जो कि भारतीय जनता पार्टी के नॉन Muslim चेहरे हैं वो मौजूद थे। इसके अलावा रामवीर सिंह ठाकुर मौजूद थे, उनको टोपी पहनाई गई और वो एक पर्चा लेकर ये भी दिखाते रहे कि अगर आप वोट देंगे हमें तो हम मानेंगे कि आप हमें वोट दे रहे हैं, ऐसा नहीं कि अगर आप हमें वोट देंगे तो हम नहीं मानेंगे कि आप हमें वोट नहीं दे रहे हैं। इस तरीके की बात भी करते वो नजर आए। फिलहाल ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर खूब चर्चा में हैं कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के एक प्रत्याशी इस अटायर में दिख रहे हैं और लोग उन्हें अब BJP का भाईजान कह रहे हैं। अब आते हैं उस बड़ी खबर पर जिसकी चर्चा खूब रही। दरअसल चुनाव आयोग ने उत्तर प्रदेश में 9 सीटों पर हो रहे उपचुनाव की तारीखें बदल दी। पहले उपचुनाव 13 नवंबर को होने वाले थे, लेकिन चुनाव आयोग ने इसे बदलकर इसकी तारीख 20 नवंबर कर दी। वजह, वजह जो चुनाव आयोग की चिट्ठी में सामने आई वो ये कि कुछ पार्टियों ने इसकी मांग की थी, जिसमें भारतीय जनता पार्टी, आरएलडी और बसपा शामिल है। आरएलडी उन पार्टियों में जो सबसे पहले डिमांड कर रही थी, क्योंकि इसकी वजह है कार्तिक पूर्णिमा। मांग करने वाली पार्टियों की दलील ये थी कि कार्तिक पूर्णिमा में लोग बाहर होते हैं, 4 दिनों के लिए गंगा स्नान होता है, तो ऐसे में चुनाव पर इसका प्रभाव होगा। खासकर मीरापुर, गाजियाबाद, कुंदरकी और फूलपुर जैसी सीटों पर इसका असर देखने को मिल सकता है। ऐसे में चुनाव आयोग ने इसकी तारीख बढ़ाकर 20 तारीख कर दी, यानी कि एक हफ्ते बाद अब चुनाव होगा। लेकिन समाजवादी पार्टी इसे अलग टोन पर ले गई। समाजवादी पार्टी ने इसे BJP की हार बताई। समाजवादी पार्टी का कहना है कि BJP हारती है तो टालती है। खुद अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया पर पोस्ट करके इसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी पर हमला बोला। अखिलेश यादव ने कहा, टालेंगे तो और भी बुरा हारेंगे। पहले मिल्कीपुर का उपचुनाव टाला, अब बाकी सीटों के उपचुनाव की तारीख। भाजपा इतनी कमजोर कभी न थी। दरअसल बात यह है कि उत्तर प्रदेश में महाबेरोजगारी की वजह से जो लोग पूरे देश में काम रोजगार के लिए जाते हैं वो दिवाली और छठ की छुट्टी लेकर उत्तर प्रदेश आए हुए हैं और उपचुनाव में भाजपा को हराने के लिए वोट डालने वाले थे। जैसे ही भाजपा को इसकी भनक लगी, उसने उपचुनाव को आगे खिसका दिया, जिससे लोगों की छुट्टी खत्म हो जाए और वो बिना वोट डाले वापस चले जाएं। ये भाजपा की पुरानी चाल है, हारेंगे तो टालेंगे। आजकल BJP और समाजवादी पार्टी दोनों इसी टोन में बात कर रहे हैं। कोई कहता है बटेंगे तो कटेंगे, कोई कहता है हारेंगे तो टालेंगे और कोई कहता है कि जुड़ेंगे तो बढ़ेंगे। इस तरीके की बातचीत उत्तर प्रदेश की राजनीति में देखने को मिल रही है। अब आते हैं दिन की तीसरी खबर की बात करते हैं एक वायरल वीडियो की। ये तस्वीर खूब वायरल रही सोशल मीडिया पर, बहुत सारे लोगों ने शेयर किया। इसमें एक महिला एक हाथीनुमा आकृति से निकल रहे पानी को पीती है और उसे चरणामृत समझती है और उसे कहा जाता है कि चरणामृत नहीं बल्कि ये AC यानी कि एयर कंडीशनर से निकलने वाला वो वेस्ट पानी है जो शायद सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है।
और ये तस्वीर है उत्तर प्रदेश के वृंदावन के बांके बिहारी मंदिर की, बड़ा चर्चित मंदिर है और ये वीडियो भी बहुत चर्चित हुआ। तो ऐसे में ये जानने की कोशिश की गई UP Tak के द्वारा कि आखिर इसकी सच्चाई क्या है। दरअसल हमने जाकर वहां देखा तो आपको वो स्थान दिखेगा जहां से पानी गिर रहा है और जहां पर लोग अभी भी उसे चरणामृत समझकर, भगवान का प्रसाद समझकर पी रहे हैं। लेकिन पुजारी जो है वो कुछ अलग कहते हैं। पुजारी कहते हैं कि चरणामृत ऐसा नहीं है कि वो इस तरीके से पीछे नाली के माध्यम से गिरेगा और लोगों के पांव में पड़े। वो तो सीधे पुजारी जो पूजा कराते हैं वो आपको तुलसी डाल के हाथ में दे देते हैं। तो ये पोछे का पानी है, सफाई का पानी है और जो एसी का वेस्टेज पानी है वो होता है।
मैं वृंदावन बांकी बिहारी मंदिर से आशीष गोस्वामी। जैसा कि आप जानते हैं, मंदिर के पीछे जो जल टपकता है, दो हाथी ऐसे मुंह बने हुए हैं, तो वहां से जो पानी टपकता है लोग उसे चरणामृत समझ के स्वीकार कर लेते हैं। मैं बता दूं, कोई भ्रांति ना रहे, बिहारी जी महाराज के स्नान का जल, जिसे हम सभी लोग चरणामृत के नाम से जानते हैं, इतना सहज नहीं है कि वो नाली के माध्यम से गिरे और बाद में लोगों के पैरों तक पहुंचे। बिहारी जी के स्नान का जो जल है वो मंदिर के अंदर पुजारी जन आप भक्तों की अंजलि में देते हैं तुलसी जल के साथ। जो भक्त श्रद्धालु अपना सुबह की शुरुआत बिहारी जी के चरणामृत से करते हैं, अपने दिन के लिए, अपने परिवार के लिए, स्वास्थ्य के लिए बिहारी जी का जल लेकर जाते हैं। जो जल मंदिर के पीछे टपक रहा है वो मंदिर का बांके बिहारी जी के गर्भगृह का जल है। मंदिर की सफाई के दौरान, गर्भगृह की सफाई के दौरान जल बहता है, ये वह जल है। अगर कोई व्यक्ति भ्रांति से या गलतफहमी से उस जल को ले रहा है ये सोचकर कि बिहारी जी के स्नान का जल है, तो वो गलत है। आप इस भ्रांति को दूर करें और सहज इस बात को स्वीकार करें जो सत्यता है।
हालांकि लोगों के तर्क अपने अपने हैं। कुछ महिलाएं कह रही हैं कि पोछा हो, एसी हो, हमें क्या फर्क पड़ता है, सब ईश्वर का है। ये भक्ति का मामला भी है और लोग इस पर सवाल भी खड़े कर रहे हैं, यानी कि तर्क और भक्ति एक दूसरे के आमने सामने खड़ी नजर आती है। फिलहाल आपकी अपनी क्या राय है, आपको क्या लगता है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फिलहाल आज के यूपी में इतना ही। देखते रहिए UP Tak. नमस्कार।